Hello everyone, कैसे हैं आप सब? गुड न्यूज़ है आपके लिए, अब आप पिछले 5 साल का अपना इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर सकते हैं। अगर कुछ टैक्स कटा है और आप एलिजिबल हैं रिफंड के लिए तो Tax Refund भी ले सकते हैं, या फिर आपको कुछ लॉसेस हुए हैं और उस लॉस को कैरी फॉरवर्ड करना है तो आप उस लॉस को कैरी फॉरवर्ड भी कर सकते हैं। एक सर्कुलर आया है, सर्कुलर नंबर 11/24, जो कि 1 अक्टूबर 2024 को आया है। ये बात करता है condonation of delay in ITR under section 1192B। Detail में डिस्कस करेंगे इस नोटिफिकेशन को। वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। अगर आप सर्कुलर को डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैंने मेरे Telegram चैनल पे ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। यहाँ पे देख सकते हैं सर्कुलर नंबर 11/24 है। आप इसको डाउनलोड करके चाहें तो सर्कुलर सीधा रीड कर सकते हैं, नहीं तो मैं प्रॉपरली ये आर्टिकल आपको यहाँ पे रीड करके बताने वाला हूँ। ठीक है, तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये सर्कुलर जो है, इस सर्कुलर को इशू किया है CBDT, central board of direct taxes ने, और इन्होंने एड्रेस किया है, ऑथराइज किया है इनकम टैक्स अथॉरिटीज़ को कि आपको जो भी एप्लीकेशन आते हैं रिफंड क्लेम या फिर कैरी फॉरवर्ड लॉसेस के अंडर सेक्शन 1192B उसको एडमिट किया जाए। ठीक है, अभी इसके कुछ कंडीशंस हैं और कुछ पॉइंट्स हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए। पहले पॉइंट की बात करें तो पहला अथॉरिटी एलोकेशन बताया गया है कि कितने रिफंड के लिए कौन कौन से अथॉरिटीज़ बनाए गए हैं। जैसे प्रिंसिपल कमिश्नर वो एक्सेप्ट या फिर रिजेक्ट कर सकता है अप टू 1 करोड़ के जो क्लेम्स हैं उसको एक्सेप्ट या फिर रिजेक्ट कर सकता है। ठीक है, अगर रिफंड का जो क्लेम है वो 1 करोड़ से 3 करोड़ के बीच है तो उसके लिए चीफ कमिश्नर की जिम्मेदारी दी गई है। इसके बाद अगर क्लेम जो है वो 3 करोड़ से ज़्यादा है तो उसकी जिम्मेदारी दी गई है प्रिंसिपल चीफ कमिश्नर की। नेक्स्ट बात करें प्रोसेसिंग सेंटर्स क्या होंगे, तो जैसा कि आपको पता है आईटीआर जो है आपका प्रोसेस होता है सीपीसी में, बेंगलुरु सेंट्रल प्रोसेसिंग सेंटर में, तो वहां पे ही प्रोसेस होने वाला है। टाइम लिमिट की बात करें जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, 1 अक्टूबर 2024 से आप पिछले 5 साल के रिटर्न को आप फाइल कर सकते हैं। क्या लिखा गया, within 5 years from the end of relevant assessment year. 1 अक्टूबर 2024 से पिछले 5 साल के रिटर्न को आप फाइल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपका जो एप्लीकेशन है वो प्रोसेस किया जाएगा विद इन 6 मंथ। आपका जो एप्लीकेशन है उसको विद इन 6 मंथ में प्रोसेस किया जाएगा कॉम्पिटेंट अथॉरिटी द्वारा। अभी यहाँ पे कंडीशन ऑफ ये कंडीशंस क्या है कंडोनेशन की। जैसे कि पहले कंडीशन थी कि अगर आपने आईटीआर फाइल नहीं किया है तो आपके पास एक प्रॉपर रीज़न होना चाहिए, आपका जेन्युइन रीज़न होना चाहिए कि आपने फाइल क्यों नहीं किया। कोई मेडिकल इमरजेंसी थी या फिर फैमिली में मेडिकल इमरजेंसी थी, ठीक है, या फिर आप खुद के लिए कोई मेडिकल इमरजेंसी वगैरह आ गई थी, या फिर कोई और रीज़न था जो कि जेन्युइन था, इसकी वजह से आप आईटीआर फाइल नहीं कर पाए, तो डेफिनेटली आपको कंडोनेशन वाला जो ऑप्शन है वो इनेबल करा जाएगा। ठीक है, अभी यहाँ पे ये बोला गया है कि मान लीजिए कोई कोर्ट केसेस वगैरह चल रहे हैं आपके रिफंड पे, ठीक है, तो उतना टाइम बढ़ा दिया जाएगा। एग्जाम्पल देते हैं कि यहाँ पे 5 साल बोला गया है, बट कोई कोर्ट केसेस वगैरह चल रहे थे जिसका 2 साल का पीरियड था, ठीक है, तो आपका जो टाइम है उसको 2 साल से बढ़ा दिया जाएगा, मतलब 5 और 2 7 साल का टाइम आपको मिल जाएगा, ठीक है। अभी नेक्स्ट बात किया गया है सप्लीमेंट्री रिफंड क्लेम की। अभी रिफंड कौन कौन से आप ले सकते हैं। मान लीजिए आपने ITR file किया था और आपका रिफंड कम आया है या फिर आपने कम क्लेम कर लिया था, तो उस केस में भी आप कंडोनेशन डाल सकते हैं, ठीक है। सेकेंडली, आपका जो TDS कटा है वो आपके हैंड में ही कटा है, ठीक है, किसी और का TDS आप क्लेम नहीं कर सकते। दूसरा है कि जब भी आप रिफंड क्लेम करेंगे ये सेक्शन का यूज़ करके, तो आपको कोई भी इंटरेस्ट वगैरह नहीं मिलने वाला है। आपको पता होगा अगर आप ITR file करते हैं, ठीक है, तो आप जो भी रिफंड क्लेम करते हैं तो आपको रिफंड के टाइम जब आपको इंटीमेशन आता है तो उसमें कुछ ना कुछ अमाउंट इंटरेस्ट का ऐड करके ही आपको रिफंड मिलता है। कंडोनेशन के केस में आपको कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलने वाला है, ठीक है। थर्ड कंडीशन ये है कि आपका रिफंड कब कौन से केसेस में आना चाहिए। मान लीजिए आपका एक्सेस टैक्स कट गया था या फिर एक्सेस टैक्स कलेक्ट हो गया था तो आप रिफंड ले सकते हैं। आपने एडवांस टैक्स एक्स्ट्रा भर दिया था तो आप रिफंड ले सकते हैं, या फिर आपने सेल्फ असेसमेंट पे कर रहे थे, सेल्फ असेसमेंट टैक्स पे कर रहे थे और गलती से ज़्यादा पेमेंट कर दिया तो आप रिफंड ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये जो सर्कुलर आया हुआ है, ये सर्कुलर बेसिकली 1 अक्टूबर 2024 से अप्लीकेबल हो जाने वाला है। बट ऐसे कोई केसेस, ऐसे कोई एप्लीकेशन जो आपने 1 अक्टूबर 2024 के पहले से भी किया हुआ है ना, वो भी अप्लीकेबल हो जाएगा। मतलब विद इन 6 मंथ में जो ऑफिसर है उसको प्रोसेस करना पड़ेगा आपके एप्लीकेशन को। तो मान लीजिए अगर आपने अभी तक कंडोनेशन के लिए रिक्वेस्ट डाला हुआ है बट ऑफिसर्स प्रोसेस नहीं कर रहे हैं, तो आप उनको ये सर्कुलर भेज सकते हो और उनको बोल सकते हो कि विद इन 6 मंथ का टाइम दिया गया है और आप इसको जल्दी से जल्दी प्रोसेस कर दीजिए, ठीक है। तो I hope आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, ठीक है। ये आपको जानकारी कैसी लगी, सर्कुलर में जो दिया गया है वो आपको कैसा लगा, आप पॉइंट ऑफ व्यू आप कमेंट करके बता सकते हैं। ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और ऐसी ही वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching and all the best.